Asslam.o.alaikum friends, welcome back to my channel AZK all in one channel. Viewers, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ विंटर स्पेशल की सेकंड रेसिपी, और ये भी जो है वो फ़िश से ही हम बनाएंगे आज की रेसिपी Fishpakora और fingerfishfry. जो लोग अभी ज़ाहिर सी बात है सर्दियाँ हैं उरूज पे और फ़िश भी उरूज पे चल रही है आजकल, तो मैंने सोचा कि इसी से रिलेटेड आपको फ़िश की बहुत सारी रेसिपी सिखाई जाए। तो ये मेरी सेकंड रेसिपी है, इंशाल्लाह आगे भी आपको मैं और इसी विंटर सीज़न में रेसिपी सिखाऊंगी। तो ट्यून रहिएगा मेरे channel के साथ और देखते रहिएगा मेरी तमाम वीडियोस को। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम आज की ये वीडियो। बट अगर अब तक आप लोगों ने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, और आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी, तो प्लीज़ मुझे वहाँ पे भी फॉलो कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैंने फ़िश ली है जिसके वो है fingerfish जो है वो मुश्का की है। मैंने मुश्का का फिंगर बनवाया है, तो आप ये और इसके अगर ये मुश्का ना मिले तो आप इसकी जगह धोतर भी ले सकते हैं। तो ये मेरे पास तकरीबन हाफ़ के जी से थोड़ी सी ज़्यादा है, जिसके मैं अभी Fishpakora बनाने जा रही हूँ। तो अब हम जो इसके अंदर स्पाइसेस यूज़ करने वाले हैं हम उन पर आ जाते हैं। तो हम सबसे पहले चार से पाँच चम्मच इसमें बेसन लेंगे, क्योंकि जो है वो हम फ़िश का पकौड़ा बना रहे हैं तो उसमें जो बेसन है वो मेन इंग्रेडिएंट है इसका। साथ फिर लेमन लेंगे हम हाफ़, इसके बाद हम पिसी हुई हल्दी लेंगे दो चम्मच। पिसी हुई हल्दी दो चम्मच लेने के बाद हमने यहाँ पे इस्तेमाल करना है पिसा हुआ धनिया, ये भी दो चम्मच है। पिसी हुई जो है वो लाल मिर्ची है, ये भी दो चम्मच है। और साथ में पिसा हुआ गरम मसाला एक चम्मच। सॉल्ट जो है वो हस्ब ज़ायका है, वो आप अपने अकॉर्डिंग टू टेस्ट ले सकते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले जो है वो इस, इसके अंदर शामिल करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसमें जो अदरक और लहसुन का पेस्ट मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, वो थोड़ा सा लिक्विड ही है, वो बिल्कुल गाढ़ा नहीं है, ताकि वो फ़िश में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। अभी जो मैंने इन मसालों के अंदर स्पाइसेस के अंदर डाला है वो लेमन जूस डाला है। लेमन जूस को हम, हमने जो है वो अच्छे से इसके अंदर मिक्स करना है। बेसन है तो ज़ाहिर सी बात है पेस्ट थोड़ा थिक हो सकता है। अगर आपका पेस्ट थिक ज़्यादा हो रहा हो तो आप थोड़े से पानी को शामिल कर सकते हैं। आप इसका फाइनल टेक्सचर देख लीजिए कि मैंने किस तरह का बनाया है। आपका मैरिनेशन भी बिल्कुल ऐसा ही लगना चाहिए। जिन लोगों ने मेरी फ़र्स्ट रेसिपी जो है वो मिस कर दी है तो उनका उसका लिंक मैं आई बटन में छोड़ दूँगी, तो आप वहाँ से वो मेरी फ़िश फ्राई की जो है वो फ़र्स्ट रेसिपी देख सकते हैं। और अब जो है मैं सारे के सारे मैरिनेशन के मसाले को जो है वो मैं शामिल कर रही हूँ हमारी फ़िश में। फ़िश में अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैंने डाला था वो डला हुआ ही है, मैंने इसको कोई डिप करके नहीं रखा फ़िश को, और फिर उसके बाद उसको मैंने ड्रेन नहीं कर दिया। उसके अंदर वो अदरक लहसुन जो का जो पेस्ट है पानी वाला वो इसके अंदर अभी तक के है, और इसी के अंदर मैंने तमाम मैरिनेशन का मसाला जो है वो डाल दिया है। आप ऐसा मत समझिएगा कि आपने पहले वो मैंने थोड़ा लिक्विड ही लिया है तो उसको हम ड्रेन कर देंगे। हम फ़िश को ऐसा कुछ भी ड्रेन नहीं करने वाले हैं। हम बस ये आ, ऐड करने के बाद, थोड़ी देर छोड़ने के बाद अपना मैरिनेशन तैयार करेंगे और इसको रख देंगे छः से आठ घंटे के लिए। अब हम ऑयल गरम करेंगे और ऑयल गरम करने के बाद हम एट टू टेन मिनट्स के लिए फ़िश को फ्राई करेंगे इसके अंदर। अच्छा, अब इसके जो है वो बीच बीच में आप चेक ज़ाहिर सी बातें करते रहिएगा कि जैसे आपकी फ़िश डन हो जाए तो आप उसको निकाल लीजिएगा। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग ये कि मुझे अप्रॉक्स इतना ही टाइम लगा इसको फ़िश को फ्राई करने में। मेरे ऑयल की हीट की उसके टेम्परेचर के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपका थोड़ा जो है वो ऑयल ज़्यादा गर्म होता है और या फिर आपकी फ़िश जो है वो कोई और आप यूज़ करते हो तो अगर वो हो सकता है फाइव टू सिक्स मिनट में या सेवन मिनट्स में भी गल सकती है, ठीक है। आपको ज़रूरी नहीं कि जितने मिनट के लिए मैंने बोला आप उतने मिनट के लिए ही उसको करो, आप बीच में चेक करते रहिएगा। और देखिए बस सिंपल वे के अंदर इतनी टेस्टी जो है वो हमारी fingerfish तैयार हुई है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने घर के तमाम स्पाइसेस से बनाई है, कोई बाहर के स्पाइसेस या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या स्पाइसेस हमने इसमें यूज़ नहीं किए हैं। इसे मैंने सर्व किया था तली हुई मिर्चों के साथ और साथ में इमली की चटनी के साथ और चाट मसाला और लीमू। अब ये आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इसको एंजॉय करना चाहते हैं, वही चीज़ें शामिल करके आप इसको जो है वो अपने मेन्यू में, विंटर के मेन्यू में इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी और आप लोग इसको ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा और अपने कमेंट्स मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and अल्लाह हाफ़िज़।